नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे हनी चिली लोटस और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और जिस तरह से चिली पोटैटो बनता है, हनी चिली पोटैटो, उसी तरह से इसको भी बनाया जाता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें सामग्री कौन-कौन सी लगेगी और ये कैसे बनेगा। तो अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो ये देखिए, हमने लोटस की डंडियाँ ले ली हैं और इसका सबसे मेन काम जो है इसकी सफाई करना है। तो आप कोशिश करें देख के कि आप साफ़ सुथरा ही लें। तो इसको पहले हमने अच्छे से धुल लिया है और अब हम इसको इस तरह से छील के इसका छिलका हम उतार देंगे और उसके बाद हम इसके थोड़े छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे और एक सीख की सहायता से हम इसको अंदर तक इसका जो आ, मट्टी वगैरह होता है उसको हम निकाल देंगे। तो ऐसे तो हमने देख के लिया है, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिसके अंदर मट्टियाँ हैं तो उसको हम अच्छे से साफ करके, तो इस तरह जब हमने छील के इतने बड़े-बड़े टुकड़े कर दिए हैं तो हमने एक सीख ले लिया है जिससे हम ये देखिए तो इसको हम इस तरह से अंदर डाल के और इसको अच्छे से हम साफ कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर मट्टी होती है तो अगर आप मिट्टी वाला खाएंगे तो नुकसान करेगा और बिल्कुल अच्छा भी नहीं लगेगा। तो जहाँ मट्टियाँ अगर फंसी हों तो आप इस तरह से सीख से अच्छे से धुल लीजिए। और ये इसमें थोड़ी मट्टियाँ हमको दिखाई दे रही थी और भी हमने जो लिया है ये देखिए ये साफ है एकदम, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इसी तरह से सारे जितने भी थे उसको हमने अच्छे से साफ कर लिया है और इसको हम दो तीन पानी धो लेंगे ताकि बिल्कुल भी कहीं से मट्टी रहने का गुंजाइश इसमें ना हो। और अब एक साफ पानी हमने ले लिया है और इसमें हम इस तरह से कट करेंगे, पतले पतले स्लाइस इसको हम कट कर लेंगे और उसके बाद हम बनाएंगे। तो आप इसी तरह से अच्छे से इसको इस तरह से कट करेंगे। अभी देखिए कहीं कहीं काला काला ये दिख रहा है, तो उसको भी हम जिस तरह से कट करते जाएंगे उसको भी हम एक बार और धुलेंगे, तो जो भी मट्टी अगर दिखती है तो उसको हम साफ कर देंगे इसी तरह से, क्योंकि इसकी सफाई सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और ये नीचे कचड़े में रहता है तो इसमें अंदर इसके मट्टियाँ ज़रूर रहती हैं। तो इसको आप अच्छी तरह से, इसमें भी हम दो तीन पानी इसी तरह से धुल के ये देखिए हमने साफ करके रख लिया है। अब हमने पानी रख दिया था, पानी जब बॉयल हो रहा था इसमें हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है और इसमें हम इसको डाल दिए हैं और हल्का सा बॉयल, एक, एक बॉयल आएगा तो हम इसको निकाल के और इसको हम छान लेंगे।
सेम प्रोसीजर वही है जिस तरह से हम हनी चिली पोटैटो बनाते हैं, उसी तरह से इसको भी बनाना है। तो ये देखिए इसको हमने थोड़ा उबाल आ गया, निकाल के छान लिया है और अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर इस तरह से मिला के और इसको हम फ्राई करेंगे। तो आप कॉर्नफ्लोर को अच्छे से मिला लीजिए, सारे उसमें मिल जाने चाहिए। तो अभी ये थोड़ा कम है, हम इसमें दो चम्मच और डाल देते हैं और अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। और हमने इसमें कुछ भी नहीं ऐड किया है और जब इसको हम फ्राई करेंगे तो ये बड़ा अच्छा सा क्रिस्पी बन जाएगा, सिर्फ कॉर्नफ्लोर से ही। तो इसको अच्छी तरह से अब हमने मिक्स कर दिया है और अब चलिए हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमने रख दिया है गर्म होने को और एक हम इसमें डाल के देख लेते हैं, तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके डालते जाएंगे और इसको हम अच्छा सा एकदम कुरकुरा होने तक फ्राई कर लेंगे। तो जब हम इसको जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा तब ये सारे स्टेम जो है ऊपर आ जाएंगे। तब आप समझ लीजिए ये हल्का होता जाएगा और ऊपर आता जाएगा, तो समझिए कि अच्छी तरह से ये पक गया है। नहीं तो आप एक निकाल के देख लें, चेक कर लें कि अच्छे से कुरकुरा हुआ है या नहीं, तो आपको पता लग जाएगा। वैसे जब ये सारे हल्के होके ऊपर आ जाते हैं तो आप समझ लीजिए कि अच्छे से ये पक गया है। तो अब ये देखिए ऊपर आ रहा है, तो अब हम इसको निकाल लेंगे सारा और बाकी जो बचा हुआ है उसको भी हम इसी तरह से सारे फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसको बनाएंगे। तो ये हमने निकाल दिया है और जो बाकी बचा हुआ है उसको भी हम डाल देते हैं। एक एक करके हम डालेंगे ताकि आपस में ये चिपके ना, और अगर आपस में चिपक जाएगा तो थोड़ा सा बाद में इसको हमको खोलना पड़ेगा, इसलिए हम इसी समय ही इसको अच्छे से डाल देते हैं। तो ये देखिए सारे हमने फ्राई करके निकाल लिए हैं। और अब हमने रख दिया पैन, उसमें डाल दिया दो चम्मच हमने तेल। और जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा इसमें हम बारीक कटे हुए अदरक और लहसुन डाल देंगे। तो अभी हमारा तेल गर्म हो चुका है और ये अदरक और लहसुन हमने डाल दिया है। इसको हल्का सा भूनेंगे और इसमें हम एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे ताकि वो भी तेल के साथ भून जाए, या तो आप तिल को अलग से ही भून के रख सकते हैं। तो ये तिल भी हमने डाल दिया है, वो भी तेल के साथ भुन जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज हम एक बड़े साइज़ का प्याज हमने लंबे लंबे टुकड़े में काट लिया है और प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च भी डाल देंगे हम। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल करें, लेकिन हनी चिली पोटैटो है तो थोड़ा तीखा तो बनता है ये। और अब हमने इसमें शिमला मिर्च डाल दी। इसको ज़्यादा भूनना नहीं है, इसका सारा सब्जी हमारी क्रंची रहनी चाहिए। तो प्याज भी देखिए हमारा उसी तरह से है और शिमला मिर्च भी हमने डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे tomato sauce, red chilli sauce और विनेगर, सोया सॉस, ये सारी चीज़ें हम इसमें डालेंगे। तो अभी भुन चुका है हल्का सा। तो इसमें हमने एक बड़े चम्मच टोमेटो सॉस डाल दिए हैं और आधा चम्मच हम इसमें रेड चिली सॉस डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हम इसमें डालेंगे सोया सॉस और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा वन फोर्थ टीस्पून हम इसमें विनेगर डालेंगे। और अब सबको हम एक साथ मिक्स कर देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। उससे थोड़ा सा कलर अच्छा सा आ जाएगा। और चूँकि रेस्टोरेंट में तो कलर डाल देते हैं तो हमने यहाँ कलर स्किप किया है। तो हमने इसमें रेड चिली पाउडर डाल दी है जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है और आधा चम्मच हमने तीखी वाली लाल मिर्च डाल दी है। और अब ये हमने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, उसको हमने थोड़ा सा पानी डाल के और घोल के इसमें डाल देंगे और अच्छे से हम इसका एक स्लरी बना लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। पानी थोड़ा सा इसमें हम और डालेंगे, पानी कम है तो हमने करीब तीन चार चम्मच पानी और डाल दिया। और अब हमने इसमें डाल दिया लोटस और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच डालेंगे हनी। तो आप जितना मीठा जिस हिसाब से आपको खाना है आप डाल सकते हैं। हमने आधा चम्मच इसमें डाला है और उसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे हरी प्याज। तो ये हरे प्याज के पत्ते हैं जिसको हमने इसमें डाल दिया है। और अभी हमारा एकदम बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसको हम उतार लेते हैं गैस से। और एक प्लेट हमने ले लिया है जिसमें हम इसको सर्व कर देंगे। तो बिल्कुल ये रेस्टोरेंट स्टाइल बना है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपका नोटिफिकेशन सबको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, और तब तक के लिए नमस्कार।